हमारी ये दुनिया कई ऐसी रहस में चीजों से भरी हुई है जिनकी खासियत आपको हैरान कर देगी प्रचीन काल से ही गुफाए अकर्षन का केंदर रही है आपने भी कई छोटी बड़ी गुफाएं देखी होगी लेकिन दुनिया में एक ऐसी गुफा है जिसके बारे में शुनकर आप हैरान हो जाएंगे यह गुफा इतनी बड़ी है कि इसमें आट तस मंजिल नहीं बलकि चालिस मंजिल का इमारत बनाया जा सकता है यह अनोखी गुफा मद्धिवियत नाम के जंगलों में है इस गुफा को हैंग श्रंडूंग नाम से जाना जाता है श्रंडूंग गुफा जंगलों के बीचों बीच इस्तित है माना जाता है कि यह गुफा लाखों साल पुराना है इस अधुत गुफा के अंदर में 150 गुफाएं हैं इसकी कुल लंबाए 9 किलोमीटर है साथ ही 200 मीटर चौड़ी और 150 मीटर उची है इस गुफा के अंदर पेड़ पौधे से लेकर जंगल, बादल और नदी सब कुछ है लाखों साल पुरानी इस गुफा को साल 2013 में पहली बार प्रेटगों के लिए खोला गया था इस गुफा की संचाही को दुनिया के सामने लाने के लिए एक अभ्यान चलाया गया यह अभ्यान 10 अप्रिल से 14 अप्रिल 2009 के बीच चलाया गया था लेकिन उनका अभ्यान बीच में ही एक बड़ी दिवार आने के कारण डुप गया था इस गुफा से निकलने का रास्ता 2010 में खोजा गया जब एक दल ने 200 मिटर उची दिवार को पार किया उस दल के लोगों ने पाया कि यह गुफा वियतनाम की पिछले सबसे बड़ी गुफाओं से 5 गुना तथा विश्व की सबसे बड़ी गुफा है आपको जानकर हैरानी होगी कि हर साल सिर्फ 200-300 लोगों को ही यहा जाने की इजाज़त मिलती है इस गुफा को देखने के लिए दूर दूर से परियाटक आते हैं अस्थानिय लोगों के मताबिक इसका एक अपना इकोसिस्टम और पैटर्न है जो बाहर की दुनिया से बिलकुल ही अलग है इस गुफा को 29 साल पहले एक अस्थानिय निवासी होग खान दुआरक हो जा गया था साल 1991 में होग खान चुना पत्थर की चटान तोड रहा था तभी अचानक उन्हें ठोकर लगी और एक नदी की आवाज सुनाई दी उसके 18 साल बाद होग खान ब्रिटिस सुथ करताओं की एक टीम के शाथ गुफा वाली जगा पर पहुँचे जमीन से करीब 262 फिट नीचे ये गुफा इतनी गहरी है कि इसमें 40 मंजिला इमारत बनाई जा सकती है इस गुफा का कुछ हिसा उपर से तूटा हुआ पाया गया जहां एक जंगल भी दिखाई देता है यहां जाकर आपको ऐसा लगेगा मानो किसी कहानी में आ गये हैं इस गुफा में एक डरावनी आवाज निकालती हुई नदी भी बाती रहती है यहां पे 300 मिलियन साल पुराने जिवाश में भी पाए गए हैं दोस्तों आज की इस वीडियों बस इतना ही वीडियो अच्छा लेगी तो लाइक और सेर जरूर कीजिए साथ ही चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग